स्वागत है आपका अपने YouTube channel N के क्लासेस पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हायर सेकेंडरी स्कूल परीक्षा 2024 यानी कि कक्षा 12, जी हाँ दोस्तों कक्षा 12 का जो वार्षिक पेपर आपका होने वाला है, मैं पूरा का पूरा आज इस वीडियो में प्रश्न पत्र दिखाऊंगा। तो चैनल में बने रहिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को दिल से सब्सक्राइब करें, एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ देख लीजिए जो पेपर का पैटर्न रहेगा, टोटल आपसे तेईस क्वेश्चन पूछेगा, पेपर में छः पेज रहेगा, टाइम आपको तीन घंटा दिया जाएगा और जो नंबर रहेगा पेपर पर अस्सी नंबर का दिया जाएगा। विषय हिंदी यहाँ पे देख लीजिएगा जो छः तारीख को आपका पेपर होने वाला है। तो दोस्तों अगर बात करें कि क्वेश्चन कितने नंबर से स्टार्ट होंगे और कितने नंबर तक रहेंगे, तो यहाँ सबसे पहले आपको निर्देश पढ़ना है। जी हाँ दोस्तों, जो आपका निर्देश है यहाँ पे निर्देश पर गौर करिएगा और पूरे मन से पूरे दम से पेपर दीजिएगा ताकि आपका एक नंबर भी ना कटे, क्योंकि आपका एक नंबर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। आपका एक एक करके यानी कि आपका जो परसेंट है बनाता है। तो यहाँ पे सभी प्रश्न अनिवार्य है, जो क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे वो करेंगे ही, जो नहीं बनेगा कुछ भी समझ में आए थोड़ा बहुत अगर उसके बारे में पता है तो आप अपने हिसाब से लिख दीजिए, कुछ ना कुछ नंबर उसमें मिलेगा। तो यानी सभी प्रश्न आपको करना है। फिर यहाँ पे देख लीजिए प्रत्येक प्रश्न के लिए आवंटित तक उसके सम, उसके सम्मुख अंकित रहेगा, यानी प्रश्न के सामने अंक दिया रहेगा कि कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का है। एक से पाँच तक बत्तीस वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। तो दोस्तों आपसे बत्तीस नंबर के वस्तुनिष्ठ यानी एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसका हर एक क्वेश्चन का अंक निर्धारित रहेगा एक अंक। यहाँ पे चौथा देख लीजिए, छः से पंद्रह तक कुल दस प्रश्न हैं, प्रत्येक प्रश्न दो अंक का निर्धारित है, शब्द सीमा आपको तीस शब्दों में लिखना है। पांचवा देख लीजिए, सोलह से उन्नीस तक कुल चार प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न तीन अंक के रहेंगे। और यहाँ पे आप छठवें नंबर की बात करें तो बीस से तेईस तक कुल चार प्रश्न रहेंगे और चार अंक के निर्धारित रहेंगे, शब्द सीमा एक सौ बीस शब्दों में। और सातवां जो पॉइंट है दोस्तों, प्रश्न क्रमांक छः से तेईस तक सभी प्रश्नों के आंतरिक विकल्प दिए गए हैं, यानी कि आपको छः से तेईस तेईस नंबर तक के जो जितने भी क्वेश्चन है सभी में अथवा भी दिया रहेगा, तो किसी एक को करना है। तो अगर हम सीधा क्वेश्चन पर चलें तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे सही विकल्प। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है सही विकल्प का चयन कर लिखिए। तो साथियों मैं एक बात आपको बता दूं कि पहले मैं आपको पेपर दिखाऊंगा, आपसे कितने क्वेश्चन इसमें से बन जाता है, कितने क्वेश्चन नहीं बनता, आप पहले इसको गौर कीजिएगा, क्योंकि आपने साल भर मेहनत किया है। फिर जो क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा इसका पूरा उत्तर भी बताऊंगा, लेकिन पहले आप अपने आप में क्लियर करिए कि कितने क्वेश्चनों का उत्तर आप दे पाते हैं। तो पहला क्वेश्चन हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा क्वेश्चन हो गया। क्या आपसे इन तीनों क्वेश्चन का उत्तर पता है? देखिए फटाफट देखते जाइएगा। तीन क्वेश्चन हो गए। चौथा क्वेश्चन की बात करें अगर, तो चौथा क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है, वह शब्द जो क्षेत्र विशेष में बोले जाते हैं उसे कहते हैं, है ना। तो कौन सा शब्द कहते हैं, यानी क्षेत्रीय शब्द। तो इस तरह से आपको इसमें क्लियर करना है कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपसे बन पाता है। यहाँ पे छह क्वेश्चन दिया हुआ है, विकल्प क्वेश्चन इस तरह से आपसे पूछा जाएगा। तो दोस्तों अगर अगले पार्ट की बात करें जो रिक्त स्थान है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, ये क्वेश्चन आपसे सात पूछा जाएगा। तो यहाँ पे रिक्त स्थानों की पूर्ति कर लिखिए, दो विकल्प रहेंगे दोस्तों उसके सामने, आपको किसी एक को लिखना है। तो पहला हो गया, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा क्वेश्चन हो गया। सात क्वेश्चन पूछेगा और मैं दो तीन और दिखाई देता हूँ जो शेष रह गया है, छठवां और सातवां। तो इस तरह से आपका विकल्प के साथ साथ रिक्त स्थान भी कंप्लीट होता है। क्वेश्चन पहले इनको भरने की कोशिश करिएगा। मैं इसका पूरा उत्तर तो आपको दूंगा ही, लेकिन पहले आप इन क्वेश्चन को अध्ययन करिए, क्या आपने इन क्वेश्चन को अच्छे से कंप्लीट किया है या नहीं किया है। और प्रश्न क्रमांक तीन की बात करें तो सत्य असत्य है दोस्तों। तो ये रहा है आपका प्रश्न क्रमांक तीन, और प्रश्न क्रमांक तीन में निम्नलिखित कथनों के समक्ष सत्य या असत्य लिखना है। इस तरह से टोटल इसमें छः क्वेश्चन दिए हैं और छः नंबर के, यानी हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर तीन भी कंप्लीट हो जाता है। स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर वीडियो को रोक कर पर अध्ययन करना चाहते हैं तो वीडियो को रोक कर भी अध्ययन आप कर सकते हैं। इस तरह से प्रश्न क्रमांक तीन हो गया। और इसी तरह से अगर प्रश्न क्रमांक चार की बात करें तो प्रश्न क्रमांक चार में आपका सही जोड़ी है, यानी कि सही जोड़ी का मिलान करना था। तो छः है दोस्तों, छः क्वेश्चन है, छः नंबर के यहाँ पे देख लीजिएगा। और इसमें ज तक दे दिया है, यानी कि जो सही है इसके सामने आपको सही लिखना है और जो दो तीन शेष बच जाएंगे वो उनको आपको नहीं लिखना है। तो इस तरह से प्रश्न क्रमांक चार भी कंप्लीट हो जाता है। और इस पे से आप जोड़ी बनाने की कोशिश करिए, क्या आप इन जोड़ियों को बना सकते हैं। यदि बना सकते हैं तो वीडियो के अंत में जब भी आ, आप कमेंट करें तो यस लिख के भेज दीजिए, तो यानी कि आपसे क्वेश्चन पूरे कंप्लीट होते हैं, बन जाएगा। तो यस ज़रूर लिखें। अगर इसका उत्तर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पीडीएफ लिखना है बस, तो पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। यहाँ से दोस्तों बात करें तो प्रश्न क्रमांक पाँच जो स्टार्ट होता है, प्रश्न क्रमांक पाँच आपका निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए, यानी कि इन सभी क्वेश्चनों का एक वाक्य में उत्तर लिखना है। सात क्वेश्चन है, सात नंबर का रहेगा। तुलसीदास जी ने रावण की तुलना किससे की है? जब किसी पद में उपमान का उपमेय में अंगों सहित आरोप किया जाता है तो कौन सा अलंकार होता है? बाजार दर्शन पाठ के लेखक कौन है? भक्तिन के पिता का नाम क्या था? मुहावरा पेट पूजा करने का क्या अर्थ है? आनंद यादव की कक्षा में मनीटर का क्या नाम था? अपने प्रदेश के दो लोकप्रिय हिंदी समाचार पत्रों के नाम लिखिए। इस तरह से आपका प्रश्न क्रमांक पाँच तक कंप्लीट हो जाता है दोस्तों। आगे अगले वीडियो में मैं आपको क्वेश्चन दिखा दूंगा, पहले इसका आपको उत्तर भी प्रोवाइड करा दूं। तो अगर आपसे इन सभी क्वेश्चनों का उत्तर पता है यानी आपसे बनता है तो आप कमेंट बॉक्स में यस लिखिए, और अगर आपसे ये क्वेश्चन बन जाता है तो समझ लीजिए आपके पूरे के पूरे नंबर आएंगे, आपका एक नंबर भी कोई नहीं काट सकता। तो आपके लिए पहले से ही बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से पेपर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलेंगे दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।